हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Padho India पर। आज इस वीडियो में हम करेंगे कक्षा चार की पर्यावरण अध्ययन की कार्यपत्रक नंबर 28 और इसमें हम करेंगे पार्ट नंबर 20 milkar khaye, पार्ट नंबर 22 duniya mere ghar mein और पार्ट नंबर 27 koshish hui kamyab. चलिए शुरू करते हैं इस कार्यपत्रक को हल करना। प्रश्न नंबर एक, प्यारे बच्चों, हमारे समाज में बहुत सारे ऐसे कार्यक्रम होते हैं जहां काफ़ी लोग एकत्रित होते हैं और साथ में खाना खाते हैं। आप जानते होंगे बच्चे कि हमारे घर में और हमारे आसपास कई बार ऐसे फंक्शन होते हैं जिसमें कई सारे लोग इकट्ठे होते हैं और एक साथ खाना भी खाते हैं। कभी-कभी विशेष खाना बनाया और खिलाया जाता है। उदाहरण के लिए असम के बिहू त्योहार में पीठा और चेवा चावल तैयार किया जाता है। और कई बार कुछ खास मौके होते हैं जैसे त्योहार या जन्मदिन वगैरह, तब हम कुछ खास खाना, स्पेशल खाना बनाते हैं, खुद भी खाते हैं और दूसरों को भी खिलाते हैं। प्रश्न का पहला भाग देखिए, ऐसे चार कार्यक्रमों का नाम लिखो जिसमें आप शामिल हुए और बहुत सारे लोगों के साथ खाना खाया। ऐसे चार कार्यक्रम हैं भंडारा, विवाह यानी शादी, जन्मदिन की पार्टी और गृह प्रवेश। प्रश्न का दूसरा भाग देखते हैं, ऐसे तीन विशेष खाने के नाम लिखो जो आपके परिवार में किसी विशेष अवसर पर बनाए जाते हैं। अब यहाँ पर आपको कुछ स्पेशल खाने के नाम लिखने हैं जो किसी स्पेशल दिन आपके घर पे बनाए जाते हैं, त्योहार वगैरह पर जैसे वो हैं खीर, दही भल्ले और सेवैयाँ। प्रश्न नंबर दो देखते हैं, कुछ साल पहले हमारे देश की सबसे बड़ी अदालत ने एक बहुत बड़ा फैसला सुनाया। प्रारंभिक शिक्षा यानी कक्षा एक से आठ के स्कूलों में सभी बच्चों को पका हुआ गर्म खाना मिलना चाहिए। यह सभी बच्चों का अधिकार है। आपके भी स्कूलों में बच्चों आपको पका हुआ गर्म खाना आधी छुट्टी में ज़रूर मिलता होगा। अब प्रश्न का पहला भाग देखते हैं, आपके स्कूल में मिड डे मील में खाना कौन परोसता है? हमारे स्कूल में हमें आंटी खाना परोसती हैं। प्रश्न का दूसरा भाग देखते हैं, अगर आपको स्कूल में मिलने वाले खाने की सूची में बदलाव करने का मौका मिले तो क्या-क्या बदलना चाहोगे? अगर आपसे कहा जाए कि आपके स्कूल में जो खाना आता है उसको बदल दिया जाए तो आप क्या-क्या बदलना चाहोगे? आप क्या-क्या खाना पसंद करोगे और आपको उन चीज़ों के नाम यहाँ लिखने हैं। मैं सोमवार के दिन मंगाऊंगा डोसा, मंगलवार के दिन खीर, बुधवार को छोले भटूरे, बृहस्पतिवार को इडली, शुक्रवार को दलिया और शनिवार को पालक पनीर। आपको जो खाना पसंद है वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं।
प्रश्न नंबर तीन देखिए, हम अपने दैनिक जीवन में कुछ ऐसी स्थिति का सामना करते हैं जो हमें कई तरह से प्रभावित करती हैं। हमें उनके बारे में सोचना चाहिए और बातें करनी चाहिए कि हम कैसा महसूस करते हैं। अब आप निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखें। पहला, क्या आपके घर में भी पंखा, टीवी, समाचार पत्र, कुर्सी या किसी चीज़ को लेकर झगड़े होते हैं? मेरे घर में टीवी को लेकर झगड़े होते हैं, तो मैं उत्तर लिखता हूँ, हमारे घर में टीवी को लेकर झगड़ा होता है। आपके घर में जिस चीज़ को लेकर झगड़ा होता है वो आप यहाँ पर लिखेंगे। प्रश्न का दूसरा भाग देखिए, क्या आप सोचते हो कि लड़का लड़की, स्त्री और पुरुष के लिए अलग-अलग नियम होने चाहिए और क्यों? नहीं बच्चों, हम हम नहीं सोचते कि लड़का लड़की, स्त्री और पुरुष के लिए, औरतों और आदमियों के लिए अलग-अलग नियम होने चाहिए। अगर ऐसा होगा तो फिर हम उन सबको बराबर नहीं मानेंगे, कोई छोटा माना जाएगा और कोई बड़ा माना जाएगा, जो कि गलत बात है। हम उत्तर लिखते हैं नहीं, लड़का लड़की, स्त्री और पुरुष के लिए अलग अलग नियम नहीं होने चाहिए क्योंकि सभी बराबर हैं। प्रश्न का तीसरा भाग देखिए, सभी का छूना एक जैसा नहीं होता। क्या आपको भी कभी किसी का छूना बुरा लगा है? किसका छूना आपको अच्छा नहीं लगा? बच्चों, जब भी कोई लोग हमें छूते हैं तो हमें हर बार अच्छा नहीं लगता। ऐसा भी होता है कि कई बार हम जब बस में जाते हैं तो भीड़ में लोगों का छूना बुरा लगता है। इसका उत्तर हम लिखते हैं, हाँ, मुझे बस में भीड़ में लोगों का छूना बुरा लगता है। बच्चों, यहाँ पर आपको एक आवश्यक बात बता देते हैं कि आपके स्कूल में आपके टीचर्स ने आपको गुड टच और बैड टच के बारे में ज़रूर बताया होगा। तो बच्चों, कभी भी अगर आपको किसी का टच बैड लगता है तो आप उसका विरोध करें, अपने टीचर को बताएं या घर में अपनी मम्मी या किसी ऐसे व्यक्ति को बताएं जिस पर आप भरोसा करते हों, और इस बात को कभी भी बर्दाश्त ना करें कि जब भी कोई आपको बैड टच करे। प्रश्न नंबर चार देखिए, चुस्किट लद्दाख के स्किटको पुल गांव में रहती थी, जो दूसरे बच्चों की तरह सभी काम नहीं कर पाती थी क्योंकि जन्म के समय से ही उसकी टांगों में खराबी थी। पाठ में जब आप पढ़ेंगे तो आपको चुस्किट लद्दाख के स्किटको पुल गांव के बारे में बताया जाएगा। प्रश्न का पहला भाग देखिए, आपको स्कूल में क्या-क्या करना अच्छा लगता है? बच्चों, मुझे स्कूल में पढ़ना, खेलना और अपने दोस्तों से बातें करना अच्छा लगता है। प्रश्न का दूसरा भाग देखिए, क्या आपके स्कूल में पहियों वाली कुर्सी के लिए रैंप बने हैं? बच्चों, रैंप इस तरीके का होता है जिसमें सीढ़ियाँ नहीं होती और इस पर फिसल करके या इस पर सरक करके हम पहिया कुर्सी को ऊपर या नीचे ला सकते हैं। तो हम इसका उत्तर लिखते हैं, हाँ, मेरे स्कूल में रैंप बना हुआ है। प्रश्न का तीसरा भाग देखिए, क्या आपके घर के आसपास कोई ऐसा बच्चा रहता है जिसे किन्हीं कारणों से स्कूल जाने में परेशानी हो रही है? क्या आप उस बच्चे की मदद करना चाहोगे? कैसे? मेरे घर के पास में एक लड़का रहता है जिसके पैर खराब हैं। मैं उसके साथ स्कूल जाने में मदद करता हूँ।
मैं उसके साथ अच्छा समय बिताकर उसकी मदद कर सकता हूँ। आपको भी ऐसे अगर किसी बच्चे के बारे में जानकारी है तो आप लिखेंगे कि आप उसकी मदद किस प्रकार कर सकते हैं। प्रश्न नंबर पाँच में क्रियाकलाप दिया गया है। बच्चों, इसमें आपको किसी त्योहार या अवसर पर कुछ खास तरह के या खास रंग के कपड़े पहन जो आप पहनते हैं, आपको उनके चित्र बना करके इनमें रंग भरना है। और देखिए, मैंने ऐसे कपड़े और उनमें रंग भर दिया है। आप भी इसको अपनी वर्कशीट में कर सकते हैं। बच्चों, यहाँ हमारी ये वर्कशीट समाप्त होती है। धन्यवाद।